पैंट गीली हो जाएगी।
मन भंवर उठे तन सिहर उठे जब खबर उठे।
हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं अनुष्का त्यागी। खतरों के खिलाड़ी को पसंद है एक्शन, इसलिए वापस लौट कर आ रहा है singham again. दोस्तों, अब singham again वापस लौट कर आएगा तो साथ में बड़े बड़े एक्शंस को भी लेकर आएगा, जहां खतरों के खिलाड़ी के होस्ट रोहित शेट्टी अपने शो में बड़े से बड़े टीवी कलाकार की टाइट फिश कर देते हैं। अब इसी तरह के एक्शन ड्रामा और यूनिक कंसेप्ट के साथ वापस लौट कर आ रहे हैं रोहित शेट्टी। जी हाँ, रोहित शेट्टी और singham के बीच बरसों पुराना याराना है जो अब दोबारा से singham 3 में दिखाई देगा। लेकिन इससे पहले Ajay Devgn अपनी भोला 2 मूवी और दृश्यम 3 के बारे में भी विचार कर रही हैं। आपको बता दें कि दृश्यम 2 मूवी से Ajay Devgn ने भर भर कर पैसा लूटा था, जहां Ajay Devgn एक मूवी की एक्टिंग के लिए 60 से 120 करोड़ रुपए की फीस चार्ज करते हैं। वहीं दोस्तों, दृश्यम 2 में Ajay Devgn ने 30 करोड़ रुपए की फीस चार्ज की थी। दृश्यम के लिए इतनी मोटी फीस चार्ज करने का सबसे बड़ा कारण ये था कि Ajay Devgn को आईएमडीबी पर सबसे ज्यादा रेटिंग की दृश्यम के लिए मिली थी। अब दोस्तों, singham में Ajay Devgn से पता नहीं ऐसा क्या छूट गया जो आईएमडीबी पर singham के मार्क्स कट गए थे। आईएमडीबी पर singham को 6.8 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली थी और वहीं दृश्यम के लिए 8.2 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली थी। आप दोस्तों बता दो कि singham में भी अपनी एक्टिंग के नंबर बढ़ाने के लिए Ajay Devgn जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं। singham में काम करने के लिए Ajay Devgn ने जिम ज्वाइन कर लिया है, अपनी बॉडी को एकदम फिट बनाकर एक्शन के लिए डेली प्रैक्टिस कर रही हैं वो, और साथ में अपने फैंस को भी साल 2011 वाले singham के लुक में लाने के लिए तैयारी शुरू कर दी है उन्होंने। आपको बता दूं दोस्तों कि singham 3 में Ajay Devgn की एंट्री पक्की है, लेकिन इसके साथ साथ किसी और के भी कैमियोज की खबरें हवाओं में उड़ रही हैं। अब बीते कुछ दिनों पहले singham 3 में विकी कौशल की एंट्री पर काफी कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन दोस्तों अब उन कयासों को विकी कौशल द्वारा नकार दिया गया है, क्योंकि विकी कौशल अभी अपनी अपकमिंग मूवी डंकी सैम बहादुर में काफी बिजी हैं। वैसे विकी कौशल हैं बड़े स्मार्ट दोस्तों, जहां singham में तो सिर्फ उन्हें कैमियो के लिए ही काम मिल रहा था, वहीं सैम बहादुर मूवी में उन्हें लीड रोल का काम मिला है, इसलिए विकी कौशल ने singham को छोड़ दिया और सैम बहादुर को चुना है। अब विकी कौशल हो या ना हो, इससे रोहित शेट्टी का कौन सा काम रुकने वाला है। रोहित शेट्टी ने तो साल 2024 में दो बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवीज देने का प्लान बना लिया है, जहां साल 2024 में 15 अगस्त के टाइम पर रोहित शेट्टी अपनी singham 3 को जनता के सामने लेकर आने वाले हैं। अब singham के आते ही वो गोलमाल 5 पर भी काम शुरू कर देंगे, यानी पहले एक्शन दिखाओ फिर खूब हंसाओ। दोस्तों आपको एक्शन पसंद है या कॉमेडी, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसी के साथ मैं लेती हूँ आपसे इजाजत। हमारी आज की राइटर है वरेना।